जज लोया मौत मामला, बीजेपी का राहुल गांधी पर हमला, राहुल गांधी को देश से माफ़ी मांगनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कांग्रेस, जज बीएच लोया की मौत मामले की स्वतंत्र जांच की मांग पर अड़ गई थी। कांग्रेस ने कहा कि जज लोया की मौत संदिग्ध है, इसीलिए जांच जरूरी है। रणदीप surjewala ने कहा कि यह दुखद है कि जज लोया की मौत बीजेपी के लिए जश्न का मामला है। उन्होंने कहा कि बिना स्वतंत्र जांच के कोई नहीं कह सकता कि मौत स्वाभाविक है या नहीं, जबकि फॉरेंसिक सबूत गवाहों के बयान संदेह पैदा करते हैं। सुप्रीम कोर्ट द्वारा जज लोया की मौत की स्वतंत्र जांच कराने वाली याचिका खारिज किए जाने के बाद बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बीजेपी प्रवक्ता sambit patra ने कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि इस मामले में राजनीति करने पर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को देश से माफी मांगनी चाहिए। कुछ समय से कुछ लोग जिस प्रकार से न्याय प्रक्रिया का राजनीतिकरण कर रहे थे, उसका पर्दाफाश हो गया है। और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि राहुल गांधी को देश से माफी मांगनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने कांग्रेस को बेनकाब कर दिया है। हम अदालत के फैसले का स्वागत करते हैं। योगी ने कहा कि राहुल गांधी ने पूरे देश में सरकार के खिलाफ नकारात्मक माहौल बनाने की कोशिश की है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने इशारों में बीजेपी अध्यक्ष amit shah पर निशाना साधा। राहुल ने ट्वीट किया, भारतीय बहुत बुद्धिमान है। ज्यादातर भारतीय जिनमें से कोई बीजेपी में भी है, amit shah का सच समझते हैं। उनके जैसे लोगों को पकड़ने का सच का अपना तरीका होता है। और कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सिंह surjewala ने ट्वीट कर कहा, यह अवल का विषय है कि judge loya की मौत के मामले सुप्रीम कोर्ट के फैसले की प्रति कानून मंत्री ravi shankar prasad के पास पहले कैसे आई, जबकि ना तो प्रेस को कोई प्रति मिली थी। सीबीआई जज लोया की मौत मामले पर स्वतंत्र जांच संबंधी याचिका को खारिज किए जाने से याचिकाकर्ता और वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण खासे नाराज है। उन्होंने कहा, यह बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि सुप्रीम कोर्ट ने justice loya की मौत की स्वतंत्र जांच की मांग को ही ठुकरा दिया है। कम से कम उनकी मौत की स्वतंत्र जांच करवाई जा सकती थी। मेरी राय में यह बहुत ही गलत फैसला हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के लिए यह काला दिन है। बीजेपी ने कांग्रेस पर निशाना साधा है। कानून मंत्री ravi shankar prasad ने कहा, इस मामले को हमारी पार्टी के अध्यक्ष amit shah के खिलाफ राजनीतिक लड़ाई के तौर पर इस्तेमाल किया गया। मैं राहुल गांधी से अपील करता हूं कि वे अदालतों की मदद से राजनीतिक लड़ाई न लड़े। बता दें कि लोया की मौत के मामले में एसआईटी जांच की मांग करने वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। दोस्तों, अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ ही इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।